इसका दूध पी ले आदमी उछल का पड़ेगा, घी खा ले उछल का पड़ेगा, भैंस का घी खा ले दूध पी ले पड़ा पड़ा सो होगा।
जी। जी। जी जी जी। प्रणाम साथियों, मैं गोपुत्र राम आप सभी का अभिनंदन करता हूं Jagruk Kisan चैनल पर। तो यहां पर मोखरा गांव की पावन धरती पर बहुत ही सुंदर गोवंश यहां पर देखने को मिली। हरियाणा नस्ल की श्वेत सुंदरिया गाय यहाँ पर भैंसों के साथ चरने के लिए आई हुई हैं। तो यहाँ पर Shillu Tau जी हैं जो इन गायों के को यहाँ पर लेकर आए हैं। सुबह से शाम तक दिन रात इन गायों के साथ रहते हैं, इनके साथ अपना समय व्यतीत करते हैं। यहाँ पर गौचर भूमि इतनी बची नहीं है, कब्जा कर ली है और इसलिए यहाँ पर जो खाली खेत पड़े हैं, इन्हीं खेतों में पीछे और पालियों को देख सकते हो, खाली खेत पड़े हैं, इन्हीं में अपनी गायों को यहाँ पर चराते हैं। यहाँ पर नन्हे नन्ही बछिया को देखे अपनी माँ के साथ ही आई हुई है, मुंह पर छिक्की लगाई गई है ताकि ज़्यादा दूध न पी ले। इसी तरह आप वहाँ पर गाय देखिए, काफ़ी ऊंचे रोब की, तगड़े रोब की सुंदर सुंदर गोवंश वहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो अगर ऐसी ऐसी गायों का घी दूध हमें खाने को मिल जाए, जो वनों में विचरण करने जाती हैं, खेतों में अलग अलग तरह की जड़ी बूटियाँ खाती हैं, घास पत्ते खाती रहती हैं, तो इन गायों का घी दूध अगर मनुष्य को खाने को मिल जाए तो कभी भी डॉक्टर के पास जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जो बड़े बड़े मेडिकल्स हैं वो एकदम से बंद हो जाएंगे अगर सभी लोग इन्हीं तरह इन्हीं देसी गायों का इसी प्रकार विचरण करती हुई गायों का घी दूध खाने लग जाएं। अगर सभी गाँव में गौचर भूमि फिर से पुनः लौट आए, उनसे कब्जा छूट जाए, तो जो गोवंश है इनको अपना घर मिल जाएगा, इनको अपनी ज़मीन मिल जाएगी वापस से विचरण करने के लिए, तरह तरह की औषधियाँ खाने के लिए, घास फूस खाने के लिए। तो, तो शाम का समय हो चुका है, सूरज ढलने वाला है, इसलिए जो गाय हैं ये वैसे हैं अपने घर जाने के लिए उत्सुकतापूर्वक हैं। अब वहाँ पर जो जैसे ये गाय, इसकी जो बच्चिया है वो घर पे है, इसका जो बच्चा घर पे है, इसलिए वहाँ पर जाना चाहती है। तो ये यहाँ पर वहाँ से रोड से सड़क से होते हुए जाएंगे, वहाँ पीछे Shillu Tau जी का घर है तो वहाँ पर जाएंगे। Shillu Tau जी राम राम।
राम राम जी, राम राम।
आप यहीं पर आसपास में घुमाते हो गायों को या फिर यहाँ पर मोखरा गांव में कोई गौचर भूमि भी है?
यहाँ जी भैया आपका जंगल पड़ा छह सौ बीघा बनीगा।
छह सौ बीघे गौचर है, ठीक है,
हाँ सर, उसके अंदर भी चरके आती हैं और इधर फिर साइडा में निकल जाती हैं।
ठीक है, ठीक। तो वहाँ पर आप अपनी जो छह सौ बीघे जो ज़मीन है, जो गोचर है, वहीं पर चराते हो और फिर बाद में यहाँ पर आसपास में यहाँ लेकर आते हो।
हाँ जी, फिर दाएं बाएं निकाल देते हैं उसके साथ में बनी।
कितने बजे लेकर आते हो सुबह इनको?
ये सुबह जी ग्यारह बजे सवा ग्यारह बजे निकलती हैं और शाम को छः पौने छः बजे बढ़ती हैं जी घर पर।
ठीक है, ठीक है।
तो यहीं पर आप सब पूरा दिन इनके गायों के पीछे रहते हो?
हाँ जी हाँ जी, दोनों के साथ में।
कोई कभी दिन ऐसा आता है जो गाय खेत में ना आए?
ना सर, ऐसा कोई दिन नहीं जी।
हर रोज़ लेकर आते हो?
हाँ जी, डेली पैसेंजर।
कोई शादी त्योहार कैसा ही मौसम हो, हर रोज़?
कोई सा भी जी, ठंड है या मतलब चौमासा है या गर्मी है, कुछ भी है जी।
ठीक है ठीक है।
हाँ सर।
तो आप इनका घी दूध सेल कर देते हो?
हाँ सर जी।
दूध बेचते हो या घी बेचते हो?
इसका मक्खन देते हैं जी।
ठीक है। और आपके पास लगभग कितनी गाय हैं टोटल?
ये गाय आपके पास सात होगी जब।
सात गाय हैं।
हाँ जी।
ठीक है। फिर आप इनका, आपको कोई फ़र्क मिला अपने परिवार में घी दूध खाने से? पहले आप जैसे भैंस भी रखते हो, गाय भी रखते हो, आपको क्या कुछ फ़र्क मिलता है गाय और भैंसों में?
इतना फ़र्क गाँव में हम इतना मिला सर, ये मतलब जो बच्चे भैंसों का पीते थे ना तो ये ये सुबह इनकी नींद नहीं टूट पा, पा रही थी।
जी।
इनके गाँव के दूध पीने से इनकी सुबह की नींदा भी वक्त से हो गई, शाम की नींदा लेट होगी जी।
ठीक है ठीक है। तो यहाँ पर Shillu Tau जी ने जो बात बताई नींद वाली, मैंने पिछली बहुत सारी वीडियो में किसान साथियों से, गोपालकों से इसी बात को सबसे पहले जाना है कि गाय का दूध पीने से सुबह हमारी आंखें जल्दी जल्दी उठ जाती हैं, हमें जाग आ जाती है, जल्दी ही हमारी जो नींद है वो पूरी हो जाती है।
और
इसके विपरीत अगर हम भैंस का दूध पीते हैं या अंग्रेजी गाय का दूध पीते हैं तो सूर्य निकलने के बाद तक सोते रहते हैं, हमें होश ही नहीं रहता बहुत ज़्यादा।
उनके साथ उनके साथ तो जब सूर्य महाराज उदय होता है तो भैंस का अमरीकन का साहिवाल का पीते हैं तो नींदरा बढ़ जाती है।
हाँ जी। जी जी।
जिस टाइम पे सूर्य महाराज के किरणे का पटाव होता है उस टाइम पे गौ माता का अगर मक्खन खा आपको दूध पिया है तो उससे न्यू मान लो कि मतलब पचानवे परसेंट निंद्रा फैल हो चुकी।
जी जी। ठीक है।
उसके साथ में आपने देखो जी कि मतलब निंद्रा टाइम से उठते हो तो आप जितना कार्य कर सकते हो वैसे तंदुरुस्त के हिसाब से अपना कार्य पा सकोगे।
अच्छा, आप जैसे गायों को चराते हो फिर भैंसों को भी चराते हो, यहाँ पर यहाँ पर कोई फ़र्क देखने को मिलता आपको गायों का और भैंसों का चारागाह में?
हाँ जी हाँ जी, मिलता है जी।
कैसे?
ये देखो जी, भैंस तो है ना, भैंस को आप आवाज़ दोगे दस या बीस या पचास, भैंस बाढ़ के नीचे लगी जी।
जी।
गाय का आप गाय, हाँ जी, गाय का आप दस किलो से दूर से एक बार लकारा दे दियो, गौ माता का यो सेवा करके रहे, यो बोल दियो आपके पास पहुँचेगी जी बीस किलो या बीस किलोमीटर से भी।
जी, आपकी नहीं सुनेगी। ठीक है ठीक है, आपकी आवाज़ पहचान लेती है, नाम लेते ही आपके पास दौड़िए चले आएगी।
हाँ सर जी। हाँ सर जी, गंगा कृष्णा है, गोदावरी है, सभी।
ठीक है, आपने ये अपनी गायों का नाम रख रखा है। ठीक है ठीक है।
हाँ सर जी।
और आप घर पे कोई फ़र्क देखने को मिला, जैसे गाय कितना खाती है, भैंस कितना खाती है, उसमें कुछ फ़र्क मिला?
ये ये जी खुराक है जी, भैंस का तो देखो जी मतलब गाय का तो है दो शेर और भैंस का आठ शेर, पर जी गाय का दो शेर है ना, वो भैंस का आठ शेर जो खाती है उसके बावजूद गाय वाला जो दो शेर है जी वो मण से भी, भैंस के मण से भी ऊपर का काम कार्य कर रही है जी।
हाँ जी। तो यहाँ पर सर बता रहे हैं कि जो गाय है ये दो सेर यानी कि दो किलो खाती है और जो भैंस है वो आठ सेर आठ किलो खा जाती है।
इसके विपरीत जब गाय कम खाकर भी, दो किलो खाकर भी जो फ़ायदा है वो भैंस वाले आठ किलो खाने वाले से भी ज़्यादा फ़ायदा देती है। यही कह रहे हो ना जी आप?
हाँ सर जी।
ठीक है। तो अब ये जो गाय है यहाँ से सड़क से वहाँ पर गई हैं, फिर पीछे आपके घर पे चली जाएंगे, अपने आप चली जाएंगे, आपको पीछे पीछे जाने की कोई ज़रूरत नहीं।
ना जी, मतलब ही नहीं जी, अगर बीस किलोमीटर से भी छोड़ दोगे ना चला अगर थपकी मार के सेवा बजाकर जी प्यार से कृष्ण भगवान का नाम लेकर आप प्यार से थपकी लगा दो, हाथ फेर के चलो भैया गाँव चलेंगे।
जी। जी। ठीक है।
आप किसी चीज़ में वाहन में जाओ, कहीं जाओ, रास्ता पकड़ा दो, सीधे आपके घर द्वार पर पहुँचेंगे, कहीं कोई उलझनबाजी नहीं है।
ठीक है जी, ठीक है।
मैं इसको अगर छोड़ दिया गया तो मैं इसकी तसल्ली नहीं जी, पाँच मिनट की पल भर की भी के घर पहुँच जाएगी।
हाँ, कहीं गुम हो जाती हैं बार बार।
हाँ जी,
ठीक है। तो यहाँ पर गांव से निकल, ठीक है ताऊ जी, आप जाइए, जाइए, आप गायों के साथ जाइए।
ठीक है सर जी।
ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दूर दूर तक खुले खेत हैं, पीछे वहाँ पर, पीछे वहाँ पर जो पानी की जो टंकी दिख रही है, वहाँ पर उसके पीछे मोखरा गांव की Gauchar bhumi है, लगभग 600 बीघा ज़मीन है, उसके ऊपर भी कब्जा हो चुका है। कहीं मंदिर बना दिए, कहीं बड़े बड़े तालाब बना दिए, कहीं आसपास के किसानों ने उस, उसके ऊपर कब्जा कर लिया, और फिर थोड़ी बहुत बची वहाँ पर जो विदेशी काबुल की जो किकरे हैं, विदेशी काबुली किकर हैं, उनने कब्जा कर लिया। तो यहाँ पर इसी प्रकार Shillu Tau जी की तरह ही एक ताऊ जी और हैं, वो भी अपनी गाय को यहीं पर लेकर आए हैं। यहाँ पर Shillu Tau जी के अलावा यहाँ पर भैंसों को और गायों को साथ में लेकर आए हैं चिरंजी लाल हैं। तो चिरंजी लाल ताऊ जी राम राम।
चिरंजी लाल खेता में मकान बना रहे हैं।
ठीक है, राम राम ताऊ जी, राम राम।
राम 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 राम।
आपके पास जो हरियाणा नस्ल की जो गाय है ये कितनी बार ब्या चुकी है?
यही तीसरे ब्याह होगी।
तीसरी बार ब्याएगी। दूसरी बार में इसने कितना दूध निकाला?
ये दूसरी बार का तो नहीं है, तेरह किलो दूसरे ब्याह तो मैं काट दिया था इसने। और और इसकी जो माँ थी घर की बच्ची है, इसकी जो माँ थी वह सोलह किलो दूध की गाय थी।
तेरह किलो दूध दूसरे ब्यात में। ठीक है, ठीक है। इसकी माँ ने सोलह किलो दूध निकाला है। इसकी माँ अब आपके पास है?
हैं?
इसकी माँ कहाँ है, इस गाय की माँ?
बेच दी मैंने पचास हजार की।
ठीक है, ठीक है। और घी भी इस गाय का घी कितना निकल जाता है?
गा घी भाई हमने मैसा के गल रण पड़ में रखा, हमने न्यारा नहीं देखा।
अलग से निकाल कर नहीं देखा। ठीक है, ठीक है।
हाँ बस।
तो यहाँ पर देखिए सुंडी नाभि बिल्कुल भी नहीं है, और जो यहाँ से नाभि से लेकर अडर तक जो लटकती हुई जो त्वचा है गाय की, ये देखिए इस दूधारू नस्ल की जो पहचान है। अब ये दूध नहीं देती ताऊ जी?
ना ये तो यार ब्याणी थी और ये भी यार समझ ले इस गलड़े महीने में ब्याणी थी, मन गेर दिया अब्बल बाखर ऐसा खाली रहेगी गा ना तो दूध दिंजी दिंजी ब्यागी जी खरकी है।
कितने महीने की होगी थी प्रेग्नेंट? ठीक है। अच्छा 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 अच्छा,
अच्छा ईब मैं इसने ईब या फिर हरी रड़न वाली है, या रड़ा पाछे नौ महीने में तो ब्याह हुए हैं बस।
ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर ताऊ जी बता रहे हैं कि ज़्यादा चराई की वजह से ये जो गाय है प्रेगनेंसी इसकी ठहर नहीं पाई, नहीं तो पिछले महीने ब्याह जाती, अब वापस से क्या भी होगी फिर ब्याएगी।
हाँ हाँ।
तो ताऊ जी आप अपनी गायों को, भैंसों को यहाँ से सुबह से शाम तक इसी प्रकार चराते हो?
हाँ न्यू तो रहा है, यो खेत से यो मकान से अपना,
ठीक है, यहाँ पर ताऊ जी का मकान है पीछे। अब शाम का वक्त है, शाम का समय हो चुका है, इसलिए वहाँ से दूर दूर तक खेतों में चरा के लाए हैं।
यो अपना
अब यहाँ पर जो गाय भैंसे हैं ये खेत, ये यहाँ से खेत से घर में जाएंगी, घर यहाँ से खेतों के लगता हुआ है।
खरकड़ा खरकड़ा रोड पर मेरा मकान है यो।
ठीक है जी, ठीक है। ताऊ जी जैसे ये गाय है, आपने इसको पकड़ रखा, अगर मैं इसके पास आता हूँ तो मेरे ऊपर प्रहार करने लग जाती है, ये मेरे से रुष्ट है।
हाँ
इसी प्रकार अगर कोई बाहर का आदमी आए उन सब के प्रति ऐसा व्यवहार रखती है ये।
ये दो किले जब मेरा कोई आन के न्यू कौड़ी भर ले चपटना चाहो तो दो किले दूर तो भाज के जान ते मार दिया अगले ने।
ठीक, यहाँ पर ताऊ जी बता रहे हैं कि अगर दो किले दूर भी गाय होगी और ताऊ के ऊपर कोई प्रहार करे तो गाय भागी आएगी और उस आदमी को जान से भी मार सकती है अगर ताऊ उसको गाय को नहीं बोले तो।
हाँ इतनी से जब मेरी पोती पोते देख ली या नाटरी है, मुंह में थन लेके भी चुसी जा है, सुधी इतनी है।
तो देखिए जो जी उनको कोई ना कोई पैर उठाएगी, अपने आप उनको दूध पीने देगी।
हाँ हाँ बिल्कुल, ये मैं ले जाऊंगा तू देखिए बच्चे चपट जाए पोती पोते थना न मुंह में ली रखे हैं, काटड़ी इसका चूंग जा,
ठीक है, अच्छा जी। तो अब की बारिश इस ब्यात में क्या था इसके नीचे, बछड़ा है बछड़ी?
बच बछड़ा था मर गया।
ठीक है, ठीक है।
दूध क्यों करे काट जाओ इतना दूध से बछड़ू तो काट से बिन बछड़ू तो काट न्याणा तो फिर बिन न्याणा तो भी।
बिना नहाने के दूध दे देती है, दोनों तरह दे देती है।
हाँ
ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ताऊ जी काफ़ी अच्छा गोपालन कर रहे हो। तो ताऊ जी आप भैंसों को भी रखते हो, गाय को भी रखते हो?
बिल्कुल, गौ माता तो गौ बिना तो मना रोटी देनी पड़े, इसकी सेवा करनी पड़े, गौ बिना तो भैया मैं तो बालकपन ते नहीं रहा करता।
ठीक है, आप बचपन से अभी तक गाय ही गाय रखते आए हो।
हाँ गा
तो जब आप छोटे थे तब आपके पास कितनी गाय रहती थी?
जब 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 पच्चीस तीस गां थी।
ठीक है, तो लगभग चालीस पचास साल पहले पच्चीस से तीस गाय रखते थे।
हाँ
तो आपको क्या देखने को मिला समाज में, ऐसा क्या परिवर्तन आया कि लोग भैंसों को अपनाने लगे गाय को छोड़कर?
यो सरप इतना अच्छा भैया, ये भी जो ये मेले फेले बंद हो गए ना, इस तक गऊ की कदर नहीं रही।
जी जी, ठीक है।
गऊ की कदर उस घर में है जो गऊ न गऊ माता मान के रखा है अपनी, उस आदमी की सबके लिए गऊ न पसंद नहीं करते।
जी जी जी
छिजे छिजे आदमी जो गऊ माता मानना है ना, अगर क्यों इसका दूध पी ले आदमी उछल का पड़ेगा, घी खा ले उछल का पड़ेगा, भैंस का घी खा ले दूध पी ले पड़ा पड़ा सो होगा।
जी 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 जी।
इस इसमें
हमारी हरियाणा नस्ल की जो गाय है इसके दूध में कित क्रियात्मक ऊर्जा, इसके घी में फुर्ती इतनी ज़्यादा है कि अगर इसका घी दूध खाएंगे तो जो आपने देखा भी होगा कि हरियाणा पंजाब से ज़्यादातर आर्मी में रहते हैं। हरियाणा से जो ओलंपिक्स में जो मेडल्स लाते हैं, जो पहलवान हैं, बहुत सारे गेमों में, खेलों में जो मेडल्स लाते हैं, इनका कारण यही है कि हमारे जो पूर्वज हैं गाय रखते थे, बहुत ज़्यादा गाय रखते थे और क्रियात्मक ऊर्जा, तगड़े रोब वाली गाय का दूध पीते थे। इसी कारण जो इसका नतीजा है आज भी हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर ताऊ जी को देखिए, इतनी शरीफ गाय, इतनी गरीब गाय कि अपनी पूंछ को उठा लेती है। ताऊ जी अगर हाथ फिराते हैं तो ताऊ जी के साथ अपनी ममता का प्रदर्शन करती है। इसके विपरीत अगर मैं इसको हाथ लगाना चाहूँ तो मुझे हाथ नहीं नहीं लगाने देगी। तो अगर ऐसी ऐसी स्वामी भक्त गायों का दूध पीने को मिल जाए तो हमारे खून में भी स्वामी भक्ति आएगी। हम अपने परिवार के प्रति, अपने परिवार के सदस्यों के प्रति इतना उजागर होंगे, इतना ममता आएगा, इतना गहरा संबंध बनेगा कि हम अपने परिवार को भूल नहीं पाएंगे। हर कदम पर अपने परिवार के साथ खड़े रहेंगे। आजकल जो भाई भाई को देखकर राजी नहीं रहता, खुश नहीं रहता, इसका कारण यही है कि हम भैंसों का दूध पीते हैं। भैंसों के दूध में ऐसी कोई ममता नहीं है, ऐसा कोई प्यार नहीं है, ऐसी कोई स्वामी भक्ति नहीं है। अगर मालिक के साथ चाहे कोई कुछ भी करे तो ये जो भैंसें हैं ये कुछ नहीं बोलेंगी, अपने आराम से चरती रहेंगी, ना कोई आवाज़ से आएंगी। इसके विपरीत अगर गाय माता की सेवा करेंगे, गाय का दूध पिएंगे तो जो स्वामी भक्ति भी दिखाएगी, हमारे परिवार का पूरा साथ देगी।
बिल्कुल गौ जैसी चीज।